नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल nayan gk world में। आज हम देखने वाले हैं मध्य प्रदेश पर्यटन स्थल 2022 से रिलेटेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसीलिए आप Video में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और यूं ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। तो स्टार्ट करते हैं। पहला है राज्य का पहला समाचार पत्र ग्वालियर गजट, ग्वालियर अखबार बोलते जिसको, किस भाषा का था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उर्दू। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी मालवा अखबार। हिंदी कौन सा है? मालवा अखबार। और पहला कौन सा है? ग्वालियर गजट। किस भाषा में है? उर्दू। इंपॉर्टेंट है। यदि आपको क्वेश्चंस के आंसर्स पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय। इंपॉर्टेंट है। तो मध्य प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन सा है? डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला रामायण म्यूजियम मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थापित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओरछा में। तो देश का पहला रामायण म्यूजियम कहाँ पर है मध्य प्रदेश में? ओरछा में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजगढ़ किस संभाग में आता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी भोपाल संभाग में। इंपॉर्टेंट है। तो राजगढ़ जिला किस संभाग में आता है? भोपाल संभाग में। और मध्य प्रदेश में टोटल कितने संभाग हैं? 10। इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। एक है भोपाल, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने विकास यात्रा कब शुरू की? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1 फरवरी 2012 को। इंपॉर्टेंट है। नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण मध्य प्रदेश किस पठार का हिस्सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दक्षिण के पठार का। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सागर संभाग में कितने जिले हैं? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 5 जिले। कौन कौन से हैं देखते हैं। मध्य प्रदेश के सागर संभाग के अंतर्गत 5 जिले आते हैं।
ठीक है, कौन कौन से हैं? एक है छतरपुर, दमोह, पन्ना, सागर और टीकमगढ़। कौन से पांच जिले हैं? छतरपुर, दमोह, पन्ना, सागर और टीकमगढ़। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, संजय डुबरी अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सीधी। तो यहाँ पे क्या वो कौन से जिले में? सीधी। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश निर्यात निगम का कार्यालय कहाँ पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भोपाल में। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शासकीय पोस्ट एवं टेलीग्राम रिपेयरिंग सेंटर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जबलपुर में। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला औद्योगिक रूप से विकसित नहीं है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Sehore. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में टिम्बर ट्रीटमेंट प्लांट कहाँ पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंदौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, माता टीला बांध किस नदी पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बेतवा नदी। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस बांध की ऊंचाई बढ़ने को लेकर विवाद है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सरदार सरोवर बांध। इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सागर संभाग में कितनी तहसीलें हैं? कितनी से तहसीलें हैं बताइए, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नौ तहसील। कौन कौन से हैं? एक हो गया सागर, बांडा, खुरई, रेहली, गढ़ाकोटा, बीना, राहतगढ़ और केसली और देवली। ये क्या है? सागर संभाग में जिले हैं। इम्पॉर्टेंट है। इसी प्रकार के वीडियो को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।